Hello friends, welcome to my channel Pooja creation vlogs. तो आप लोगों ने देखा ना बाहर कितनी ज़्यादा ठंडी है।
और ठंडी कितनी भी हो, काम तो भाई करना ही है, डस्टिंग करनी ही है, खाना बनाना ही है, सब कुछ तो करना ही है। तो मेरा भी सुबह सुबह हो गया था, मैं भी उठ गई सुबह सुबह और फटाफट से लग गई अपने काम में। फटाफट से घर वर सही किया, रूम ठीक किया। रूम ठीक करने में थोड़ा सा समय जाता है क्योंकि कभी कभी ये होता है ना, थोड़ा सा सेटिंग चेंज कर दे। आगे आपको वीडियो में मेरी एक सेटिंग देखने को मिलेगी जो उससे मिलती जुलती सेटिंग मैंने पहले भी की थी, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। फ़िलहाल मैं दिखाती हूँ कि इस टाइम पे मैं किस चीज़ की सेटिंग कर रही हूँ। वो है suitcase. Suitcase तो मैंने आपको उस वीडियो में भी बताया था कि सबके घर में होते हैं, कभी ये अलमारी के ऊपर रख दिए जाते हैं, कभी ये बेड के किनारे रख दिए जाएंगे, टेबल के नीचे रख दिए जाएंगे, जो कि कभी-कभी बहुत ही ऑकवर्ड लगता है देखने में। तो इसे ज़्यादा बुरा ना लगे देखने के लिए, इसलिए मैंने दोनों, दो मेरे पास suitcase थी, दोनों को एक बराबर रख के, मेरे पास एक चौड़ी सी प्लाई थी, अगर आपके पास नहीं हो तो वो गद्दा या फिर कोई भी मोटा कपड़ा बिछा के उसके ऊपर एक बेडशीट बिछा दिया है। और देखिए ये सेटिंग हो चुकी है तैयार। इस पे चाहे तो बच्चे बैठ के खेल सकते हैं, पढ़ सकते हैं, या आपके घर में कोई गेस्ट आए आसानी से इस पे आप बैठा सकते हैं, या आप खुद भी इस पे बैठ के कोई भी काम कर सकते हैं। मतलब कि ये ऑल पर्पस है, आराम से इस पे इसे यूज़ किया जा सकता है, जो देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। बाद में इसका मैं कभी आगे के वीडियो में कुछ और एक दो व्यू दिखाऊंगी कि आप इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब फटाफट से पहले सारे काम ख़त्म कर लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा तो ये चप्पल जूते होते हैं जो घर के हर कोने में बिखरे मिल जाएंगे, तो उन्हें सेट किया। उसके बाद से सारे घर की सफाई करने में काफ़ी समय जाता है, क्योंकि भले इतनी ठंड पड़ रही है लेकिन घर तो गंदा होता ही है, तो भाई सफाई भी ज़रूरी। और आजकल क्या हो गया है कि कोहरे पड़ते हैं तो बाहर कपड़े भी नहीं फैला सकते हैं, जब तक अच्छे से धूप ना निकले घर ही में अंदर इधर बरामदे में हॉल में फैला दो कपड़े, वो सूखें, उसके बाद जब धूप निकलेगी तो फिर बाहर निकलेगा। अब इधर फटाफट से सारी सफाई करके फिर बाहर भी जाना है, बाहर की भी थोड़ी सफाई करनी है, क्योंकि क्या होता है ठंडी में अक्सर कि अंदर ही अंदर रह जाता है इंसान, बाहर की सफाई नहीं हो पाती है। तो चलिए अब फटाफट से इधर करके बाहर की सफाई करते हैं। और मेरा मानना है सफाई करने का सबसे अच्छा टाइमिंग होता है जब आपके घर में कोई ना हो, बच्चे ना हो, कोई भी ना हो, ताकि आप सफाई बहुत अच्छे से कर लो। क्योंकि अक्सर क्या होता है जब आप झाड़ू लगाने जाओ तो उसके आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे सब घूमता रहता है। और इस टाइम पे झाड़ू ही लगाना है, पोछा लगाओ तो वो पूरे फर्श से इतना ज़्यादा ठंडा पड़ रहा है कि फ़र्श से पानी निकलने लगता है कि जब तक धूप नहीं निकलेगा तब तक हम यहाँ पोछा भी नहीं मार सकते हैं, ये है। तो अंदर की सफाई हो चुकी थी, तो यहाँ आ चुके हैं पोर्च में, पोर्च की सफाई कर रहे हैं। पोर्च की सफाई फटाफट से कंप्लीट हो जाएगी। पोर्च की सफाई करने के बाद हम चले जाएंगे नहाने, और नहाने के बाद जैसे ही आते हैं तो आरवी के नाटक शुरू हो जाते हैं। ये देखिए, ये ब्रश लेके खड़ी है सुबह सुबह ब्रश करने के लिए, और इनकी नौटंकी यहाँ पर चालू है। सुबह सुबह जिसको देख लेंगी ब्रश करते हुए, जितनी बार देखेगी उतनी बार जाएगी ये ब्रश करने। तो चलिए, ये तो इसी तरह लगी रहेगी। चलिए अब आप लोगों को दिखाते हैं gannu की न्यू साइकिल, जिसे gannu खोलने में लगे हुए हैं। और यहाँ पर सब gannu से हम लोग बोल रहे हैं कि ये साइकिल अब हम लोग लेके जाएंगे। तो gannu देखिए क्या रिप्लाई करते हैं।
हम लोग नहीं चलाएं।
अरे न्यू साइकिल अभी नहीं देंगे हम।
अभी न्यू साइकिल है तो थोड़ा हम लोग राउंड मार के आते हैं।
तो न्यू है तो इसीलिए तो बोल रहे हैं कि हम लोग पहले चला लें।
थोड़ा हम लोग हम लोग राउंड मार के आते हैं।
नहीं, कोई जरूरत नहीं है।
देख।
तो देखा ना, gannu अपनी न्यू साइकिल बिल्कुल भी देने को तैयार नहीं है कि नहीं मैं बिल्कुल नहीं दूंगा ये साइकिल तो मैं ही चलाऊंगा। तो हम लोग तो खैर उसके साथ मस्ती कर रहे थे। और gannu की ये जो न्यू साइकिल थी इसमें कहीं-कहीं के नट अच्छे से, अ, टाइट नहीं थे, तो क्या हो रहा था उसकी साइकिल में बार-बार प्रॉब्लम्स आ रही थी। कहीं, अ, मतलब चेन उतर जा रही थी, कहीं टायर के पास से कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो वो प्रॉब्लम लगी हुई थी। तो gannu, अ, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होने के बाद वो हम लोग के ऊपर गुस्सा करने लगा और उसने क्या बोला चलिए ये आप लोग को दिखाते हैं।
साइकिल में खराबी आ रही है
पूजा भी करवाया हूँ।
तो क्या चाहते हो, पूजा हो जाए
हाँ हो जाए।
तो मजा आ जाए ना।
हाँ।
तो मतलब तुम्हारी साइकिल की पूजा करवानी है ना? चलो ठीक है।
इन सब के बाद gannu को लग गई थी भूख, तो यहाँ हम बना रहे हैं ब्रेड पिज़्ज़ा। तो सबसे पहले तो देखिए ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं था, तो मैंने यहाँ पर टमाटो सॉस को और शेज़वान चटनी को और साथ में ले लिया मे-, मेयोनीज़। इन तीनों को अच्छी तरीके से मिक्स करके ब्रेड पे अच्छी तरह से फैला लिया। और यहाँ मैंने गैस को बिल्कुल भी नहीं ऑन किया है, गैस ऑफ है। ता-, तावा को हल्का सा ग्रीस कर लिया है और उसके ऊपर ब्रेड रखा है। साथ में उसके ऊपर डाल दिया है, अ, थोड़े से चीज़। चीज़ डालने के बाद इसके ऊपर मैंने डाले हैं थोड़े से शिमला मिर्च के टुकड़े। शिमला मिर्च के टुकड़ों के साथ यहाँ पर मैंने डाला है कुछ गाजर, कद्दूकस करके रख लिया था वो, और साथ में डाल दिया है प्याज। प्याज डालने के बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा चीज़ और डाल दिया है और उसके ऊपर डाल दिया है थोड़ा सा ब्लैक पेपर। और इसको फिर, अ, गैस को एकदम मीडियम फ्लेम पे कर लिया है और इसे ढक दिया है पाँच से दस मिनट के लिए। पाँच से दस मिनट में हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बन के हो जाएगा तैयार। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी तरह से चीज़ मेल्ट हो रहा है और जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है।
तो इसी तरह से मेरा ब्रेड पिज़्ज़ा हो गया तैयार और मैंने gannu को दे दिया ये ब्रेड पिज़्ज़ा खाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.